गुद मॉरिंग स्टुडेंट्स आज हमारी नेक्स्ट उनिट है आपकी आज हम पढ़ेंगे लेजर पूर्थ उनिट है आपकी ये यूनिट फॉर्थ लेजर मीन्स लाइट एम्प्लिफिकेशन light amplification किसके दवारा light को amplify कर रहे है by stimulated emission of radiation किसके दवारा amplify कर रहे है stimulated emission के दवारा ठीक है laser होता क्या है laser एक light source होता है जिसकी कुछ specific properties होती है ठीक है जैसे की monochromatic light देता है monochromatic monochromatic means इसकी क्या होगी light जो देगा ये single wavelength होगी single wavelength second है perfectly coherent second क्या है perfectly coherent means same phase में ये a की phase में इसके light चलेगी means ऐसे जा रही है light sorry ऐसे जा रही है तो मल losers बाकिए अगर जो light source होते है वो क्या है same phase में देते अगर light ऐसे जा रही है तो उसकी light ऐसे आ του ये क्या होता है same phase में light देता है phase इनका same है यहां से यहां तक का phase difference इनका सेम रहेगा थर्ड प्रोपर्टि क्या है इसकी highly intensive है highly intensive है बहुत high intensity की बीम हमें provide करता है ठीक है फोर्थ है directional एक ही particular direction में एक बीम की तरह है यह हमें light देगा ठीक है यह laser की specific properties होती है ठीक है अब laser में होता क्या है तीन process होती है एक होता है absorption second है आपका spontaneous emission spontaneous spontaneous emission थर्ड है आपका stimulated stimulated emission ठीक है तीन process होती इसमें absorption क्या होता है absorption तो माल लोग कोई energy energy का photon दे रहे हैं वो atom को atom उसको अब्जोब करके excited state में जा रहा है ठीक है emission मतलब वो एक energy energy का photon emit कर रहा है ठीक है जो emission होता है यह बात हमें पता है एक level से दूसरे level में absorption हो रहा है या फिर emission हो रहा है तो energy को एक form से दूसरी form में हम change कर सकते हैं मतलब ना तो हम उसको create कर सकते और ना ही energy को हम destroy कर सकते यह चीज़ तो हमने पहले भी पड़े हुई है और जो यह energy का transformation हो रहा है वो take place हो रहा है वो किसकी द्वारा हो रहा है कोई working substance जिसका ledger में main important role है working substance का ठीक है अब one by one हम तिनों process पढ़ेंगे ledger के first होता है absorption absorption में क्या होता है इस process को समझने के लिए हम समझेंगे कि यहाँ पे दो level है e1 and e2 इसको मानते हम अपनी ground state यह है ground state ठीक है इसको e1 से represent करेंगे यह level 2 जिसको हम लिखेंगे excited state ठीक है दोनों level है यहाँ पे कोई atom है उसको हम ac represent कर रहे है ठीक है absorption में होता क्या है यह आपका energy level e1 है यहाँ से e2 अब यहाँ पे हम एक incident photon ह new energy का photon incident करवाएंगे atom पे तो atom क्या करेगा h new energy का photon absorb करेगा और क्या करेगा excite हो जाएगा excited होके excited level में चला जाएगा e2 level में चला जाएगा यह आपका excited level है तीन प्रोसेस होगी यह ए इसमें क्या है कोई atom क्या है ground state में exist कर रहा है b इसमें क्या हो रहा है कोई incident photon photon incident हो रहा है कोई जो ground state में जो atom है अपना उसके उपर थार्ड प्रोसेस में क्या हो रहा है वो photon को absorb कर रहा है और excited state में जा रहा है ठीक है, तो यहां पे यह excited state में चला गया, अब जोब किया उसको और excited state में चला गया, इस process को बोलते हैं absorption, इस process को क्या बोलते हैं, absorption, ठीक है, यह आपकी process हो गई, ठीक है, absorption में किया क्या हमने, एक photon था A, एक atom था A, जो ground energy state, ground energy level में, उसने क्या किया, ही new energy का photon अब जोब किया, और क्या हुआ, excited state में चला गया, atom क्या है, excited state में चला गया, जिसको हम A star से represent कर रहे हैं, ठीक है, अब next, यह है आपकी absorption process, ठीक है, अब next क्या पढ़ेंगे हम, अब, तीन स्टेप में हुई है, कि पहले, atom क्या है, ground state में exist कर रहा है, फिर उस पे, ह new energy का photon incident हुआ, और इसने इसको अब जोब किया, और excited state, E2 level में यह चला गया, ठीक है, A represent कर रहा है, जब atom क्या है, ground state में है, A star represent कर रहा है, जब atom क्या है, excited state में जा चुका है, ठीक है, अब इसको mathematically कैसे लिखेंगे हम, कि जो absorption है, किसी moment पे, जो absorption हो रहा है, जो absorption है, वो किसके darkly proportional हो रहा है, absorption हो रहा है, मतलब, 1 से 2 level में जा रहा है, अब जो रहा है, जो absorption हो रहा है, वो क्या है, किसके darkly proportional है, number of atom, number of atom in ground state, जो absorption हो रहा है, वो किस पे depend कर रहा है, जो ground state के अंदर, जो number of atom है, उस पे depend कर रहा है, ठीक है, या फिर इसको बोल सकते हैं, energy density, energy density, जिसको represent करेंगे हम, u of new से, ठीक है, मतलब, जो transition probability, transition probability मतलब, probability मतलब absorption के होने की probability, मतलब transition, transition कहां से कहां से, 1 से 2 level के बीच, transition होने की probability है, उसको बोलेंगे हम transition probability, probability, पी से represent करेंगे, अब कहां से कहां तक हो रही है probability, 1, 2, 2 level तक हो रही है, 1, 2, 2 level तक, जो transition हो रही है, उसकी probability, किस पे depend कर रही है, किस के darkly proportional हो रही है, जो number of atom है, किस के अंदर, ground state के अंदर, number of atom पे depend कर रही है, या फिर उसकी energy density पे depend कर रही है, जिसको हम U of new से represent कर रहे है, ठीक है, तो जो transition probability, किस के darkly proportional होई, transition probability for absorption, means energy level 1 to 2 energy level 2, is darkly proportional to number of atom present in ground state, या फिर energy density of atoms, ठीक है, तो इसको proportional का sign हटाएंगे, तो कैसे लिखेंगे, is equal to B12 U of new, ठीक है, अब ये B12 क्या है, कोई proportional constant है, जिसको हम, ये सारी theory है, जो absorption की, laser के अंदर absorption की, spontaneous emission की, stimulated emission की, सारी theory, Einstein के दवारा दी गई, तो इसका जो proportional को हटाएंगे, तो coefficient लिखेंगे, उसको बोलेंगे, Einstein coefficient, या फिर इसको बोल सकते हैं, Einstein absorption coefficient, अब जो absorption की process है, उसको हम कैसे करवा रहे हैं, H new energy provide करके, H new energy का photon provide करके, हम absorption की process take place करवा रहे हैं, तो हम अपनी तरफ से कुछ energy provide कर रहे हैं, इस process को take place करवाने के लिए, तो external photon दे रहे हैं, तो इस चीज़ को हम ऐसे बोल सकते हैं, stimulated absorption, stimulated का मतलब है, हम external कुछ provide करके, उस process को take place करवा हैं, या फिर बोल सकते हैं इसको induced, ठीक है, stimulated का मतलब है, spontaneous process होती है, जो अपने आप से take place हो जाए, और जो stimulated या induced process होती है, जिसमें हम बाहर से कुछ energy या फिर उसको provide करवाने के लिए, कुछ external source apply करते हैं, ठीक है, तो absorption जब हमने करवाया, तो इसका मतलब यहां से हम h new energy का photon इसमें provide करवा रहे हैं, जो photon को absorb करके इसके पास इतनी energy आ गई कि excited state में जा सकता है, तो यह e1 state से e2 state में चला गया, absorption process टेक प्लेस हो गई, तो इसको कैसे लिख सकते हैं, कोई atom था a, जिसने h new photon को absorb किया, और excited state a star में चला गया, ठीक है, यह हो गई आपकी process absorption की, इसको equation 1 डाल देना, ठीक है, next है second process आपकी spontaneous emission, spontaneous emission, ठीक है, spontaneous emission मैंने बताया, spontaneous process वो होती है, अपने पड़े भी होगी, spontaneous process वो होती है, जो अपने आप से take place कर जाए, जिसमें कोई external source की जिरूरत ना हो, ठीक है, spontaneous emission का मतलब, अब यहाँ से क्या था, atom था, E1, ground state से, ground state से excited state में गया, अब atom यहाँ था, यहाँ से अब जोग होके, H new photon प्रोवाइड करवाया और excited state में, अब atom क्या है हमारे पास, excited state में है, E2 state में है, अब E2 state जो excited state होती है किसी atom की, उसका lifetime बहुत कम होता है, कितना, 10 is to power minus 8 second होता है, ठीक है, अब इतने lifetime यहाँ रुकेगा, और अपने आप से वापिस, अपनी original state में ग्राउंड state में वो आ जाएगा, ठीक है, atom अपनी ग्राउंड state में जाएगा, तो यहाँ से क्या करेगा वो, H new energy का photon जो उसने अब जोग किया था, उसको release कर देगा, energy की form में या उसको emit कर देगा, तो इस process को बोलेंगे हम, spontaneous process, spontaneous emission, means यह H new energy का photon क्या है, emit कर रहा है, तो इस process को बोलेंगे हम, spontaneous emission, ठीक है, तो इसको लिखेंगे कैसे, represent कैसे करेंगे, E1, ground energy level, और E2, excited level, excited state, तो यह क्या है, transition से पहले है, जब क्या है, अपना atom, जो A star है, वो क्या है, excited state में है, और यहाँ यह क्या है, ground state, तो यह है before transition की condition, before transition, और after transition क्या हो रहा है, E2 से E1 में atom टेक प्लेस कर रहा है, और क्या कर रहा है, H new energy का photon, release कर रहा है, यह condition है, after transition की, ठीक है, तो इसको कैसे लिखेंट करेंगे हैं, कोई atom था, A star, जो अपना क्या था, excited level में था, वो क्या हुआ, वापिस ground state में आ गया, अपनी original state में आ गया, और क्या किया, H new energy का photon, उसने release कर दिया, ठीक है, यह process होगी, spontaneous emission process, ठीक है, क्यों, क्योंकि यहाँ पे excited state में, उसका lifetime atom का बहुत कम है, 10 days to power minus 80 second है, तो वो 10 days to power minus 80 second रुकेगा, जो कि बहुत ज़्यादा कम है, और अपना, वापिस, अपनी ground state में आना चाहेगा, क्योंकि उसके पास इतनी energy नहीं रहेगी, कि वो excited state में stay कर सके, ठीक है, तो वो अपनी वापिस original position में, means अपनी ground state में वापिस आएगा, और क्या करेगा, H new energy का photon, release कर देगा, ठीक है, तो यहाँ पे क्या था, atom excited state में था, excited state से वापिस के आया, ground state में आ गया, और H new energy का photon क्या कर दिया, release कर दिया, इस process को बोलेंगे हम, spontaneous emission, अब mathematically इसको कैसे लिखेंगे, mathematically कैसे लिखेंगे इस चीज़ को, कि जो process हो रही है, transition probability, transition हो रही है यह दोनो, transition अब कहां से कहां हो रही है, level 2 से level 1 के अंदर, तो transition probability, P21 is equal to, किसके equal होगी, यहां transition probability, किस पर depend कर रही थी, जो number of atom present थी, कहां पर, ground state में, ground state में कितने number of atom present थी, उस पर depend कर रही थी, अब यहां क्या है, number of atom कहां present है, excited state में, पर यह process अपने आप take place कर रही है, तो इस प्रोसेस में किसी की dependency नहीं होगी, number of atom पे depend नहीं करेगी, क्योंकि यह अपने आप ही process हो रही है, यह सिर्फ depend करेगी, जो दोनों अपनी energy state है, even or two, दोनों energy level है, even or two, उनके बीच के energy gap के उपर depend करेगी, only, spontaneous emission में, जो अपनी transition probability है, वो सिर्फ किस पे depend करेगी, level two से level one में आने के लिए, जो उनके बीच, दोनों levels के बीच, जो energy gap है, उस पे यह क्या है, process depend करेगी, emission depend करेगा, और जो की हमेशा क्या रहेगी, एक constant रहेगी, इनके बीच का जो energy gap होगा, वो हमेशा constant रहेगा, और इसको represent करेंगे आप, a two one से, two one से मतलब, transition कहां से कहां, two two, one में हो रही है transition, तो two से one में, तो energy level के बीच में, जो energy gap होगा, उस पे depend करेगी, और इसको mathematically लिखेंगे, transition probability of spontaneous emission, p two one, is depends upon the energy gap between the atom, which is, undergoes the transition, level two to level one, ठीक है, और जो according to Einstein, Einstein क्या कहता है, जो energy gap होगा, between two levels, a two two even, is always constant, और इसको express कैसे करेंगे, a two one, जो की क्या है, absorption, sorry, emission coefficient, spontaneous emission coefficient, spontaneous emission coefficient, तो a two one को लिख देंगे हम, Einstein coefficient, ऐसे भी लिख सकते हैं इसको, Einstein coefficient for spontaneous emission, ठीक है, Einstein coefficient for spontaneous emission, ठीक है, तो इसको ऐसे भी represent कर सकते हो, p two one, level two, transition probability, for level two to one, कौन सी process है, spontaneous is equal to, a two one, means, जो Einstein coefficient है, transition probability के लिए, और process कैसे हुई है, excited state में था, अपने आप से क्या है, वापिस अपनी ground state में आ गया, और H new energy का photon, release कर दिया, तो इसको equation two दे देंगे, यह हो गई आपकी spontaneous emission process, ठीक है, next है third आपका, third क्या है आपका, stimulated, stimulated emission, या फिर, कैसे लिख सकते हो अपकी इसको, induced emission, ठीक है, stimulated emission या induced emission, अब हो क्या रहा है, इसमें भी क्या है, level two से level one में आ रहा है, atom excited state में है, excited state से, ground state में आएगा, level two से level one में आएगा, बढ़ कैसे आएगा, stimulated emission से, मतलब हमें इसका emission करवाना पड़ेगा, कैसे करवाएंगे, जब ये excited state में atom होगा, तो ये एक another photon, कोई external photon होगा, h new energy का ही, उससे interaction करेगा, और अपना क्या है, emission कर देगा, मतलब, एक तो जो ये अपजोब करके गया था, उस h new का, उस photon का, और जो एक इसने बाहर से interaction किया है, उस photon को emit कर देगा, मतलब, atom जब क्या है, अपना excited state में है, तो ये एक external photon, h new के साथ interaction करेगा, और अपनी original state, a में आ जाएगा, प्लस दो h new क्या करेगा, release कर देगा, emit कर देगा, इस process को बोलेंगे, induced emission, मतलब क्या है, ये जिरूरी नहीं, कि absorption के time ही, ये कोई interaction करेगा, बाहर की कोई atom से, ये emission के time भी, जब atom excited state में है, तब भी ये अपना photon, एक कोई external photon के साथ, हम interaction करवा के, इसका emission टेक प्लेस करवा सकते हैं, तो ये जो external photon होगा, h new energy का, इसको absorb करेगा, और वा क्या है, इसको absorb करने के बाद, अपनी original state में आ जाएगा, और क्या है, एक जो इसने absorb किया था, एक h new photon तो release करेगा ही करेगा, और जो इसने interaction किया है, दूसरे time, excited state में जाकर, उस photon को भी क्या है, ये release कर देगा, तो energy की form में, कितनी energy निकलेगी, 2 h new energy हमारी release हो जाएगी, इस process को बोलेंगे, हम stimulated emission या induced emission, इस process को हम take place करवाएगे, कैसे करेंगे, कि जब कोई atom, external photon के साथ, interact करता है, तो ये ज़रूरी नहीं, कि atom अब जो भी करें, photon को, वो photon के साथ, interaction करके, उसका emission भी कर सकता है, इस लिए इस process को बोलते हैं, stimulated emission, इस phenomenon में क्या करेंगे, ये atom अगर हमारा excited state में है, तो क्या होगा, अब देखो, energy क्या थी, इसमें absorption के case में energy क्या थी, absorption के case में energy क्या थी, even, और क्या है, h new photon अब जोब कर रहा था, और e2 state में जा रहा था, e2 minus e1 क्या है अपना, h new के equal, और same यही energy क्या है, spontaneous emission के time थी, e2 minus e1 is equal to h new, ठीक है, और यहां भी क्या है energy हमारी, e2 minus e1 is equal to h new, यह energy थी, जब यह atom क्या करेगा, एक external photon को अब जोब कर रहा है, excited state के अंदर, और क्या है, अपना एक photon, एक photon जो इसने अब जोब किया था, उसको एक जिसके साथ इसने interaction किया है, h new, इसको दुन्नों को क्या कर रहा है, release कर रहा है, h new को release कर रहा है, तो इसकी transition probability किसके एक वल होगी, दो photon को release कर दिया, तो इसकी transition probability P21, transition probability from level 2 to level 1, of induced emission is depends upon, is depends upon number of atom present in excited state, या फिर energy density, ठीक है, तो P21 induced is equal to, डार्कली का sign हटाएंगे, तो P21 u of new, ठीक है, ये भी क्या आएगा आपका एक, Einstein coefficient for induced emission, induced या stimulated emission, ठीक है, और यूनू क्या है आपकी, energy density of radiation, या atoms, ठीक है, तो ये आप क्या आगई, third, इसको बोलेंगे आप stimulated emission, अब जो आपकी first process से, क्या आया है absorption से, absorption से आपका क्या आया था, E2 minus, जो energy level E1, और E2 था आपका, वहाँ से photon absorb कर रहा था, और excited state में जा रहा था, ये process absorption थी, E2 minus E1 is equal to, H1 energy थी इसकी, और जो probability, transition probability है, वो किस पे depend कर रही थी, transition probability depend कर रही थी, B1 to B1 to U of new, transition probability कि इस पे depend, जब level 1 से level 2 में जा रहे हैं, तो transition probability कि इस पे depend कर रही है, उसकी energy density पर है, ठीक है, ये आपकी first equation थी, second process अमने पड़ी है, spontaneous process, spontaneous emission, ये था आपका absorption या फिर इसको लिख सकते हैं, stimulated absorption या फिर induced absorption, क्यों, क्योंकि हम बाहर से हम H2 provide कर रहे थे, उसको excite करने लिए, उसको energy provide कर रहे थे photon के रूप में, ताकि atom excite होकर excited state में चला जाए, ठीक है, second क्या पड़ा था आपने, spontaneous emission, spontaneous emission में क्या था, atom क्या था आपका, excited state में था, excited state में क्या था, excited state से वापिस अपनी ground state में आ रहा था, और H new energy का photon release कर रहा था, ठीक है, वापिस अपनी ground state में आ रहा था, यहां से क्या था, एक atom था, वो H new energy का photon अपजोब कर रहा था, और अपनी excited state में जा रहा था और यहां से excited state में है वो क्या है अपनी original state में आ रहा है और H new energy का photon release कर रहा है अपने आप से यह process take place हो रही है इसको इसको बोलते है spontaneous emission और इसकी transition probability कि इस पे depend कर रही थी U of new, sorry A of 2, 1 मतलब यह constant के equally आ रही थी क्योंकि यह किसी पे depend नहीं कर रही है यह दोनों energy levels है इनके बीच जो energy gap है उस पे depend कर रही है तो P2, 1 is equal to किसके आएगा A2, 1 के एक वला जाएगा यह भी क्या है आपका अब emission coefficient spontaneous emission coefficient Einstein का ठीक है, थार्ड process आपने क्या पढ़ी है stimulated stimulated emission stimulated emission में क्या होगा वही जब atom अपना excited state में होगा तो वो external h new energy का photon absorb करेगा और अपने ground state में आएगा तो क्या release करेगा एक तो जो इसने इसने अपजोग करके excited state में गया था उस h new photon को release करतेगा और एक इसने जो excited state में जाके एक photon के साथ interaction किया है उसको तो a star है वो अपना वापिस क्या है h new energy photon के साथ interaction करेगा और अपनी original state में आएगा और दो energy photons h new photon energy के photon release करतेगा इस process को आप क्या बोलोगे spontaneous sorry stimulated emission या फिर induced emission यह किस पर depend करेगी p21 spontaneous sorry stimulated process p22 level one level में आ रही है किस पर depend करेगी यह भी आपकी number of atom in excited state में कितने atom होगे उस पर depend करेगी और p21 वो equal होगा b21 u of new यह तीन प्रोसेस आएगी b21 यहाँ पर क्या है Einstein coefficient for stimulated emission ठीक है अब यह तीन equation आगई आपके पास p12 is equal to b12 u of new और एक क्या यह आपके पास p21 is equal to a21 ठीक है और थर्ड की equation क्या है p21 is equal to यह है आपकी spontaneous को represent कर रहा है यह आपकी induced को या फिर stimulated को represent कर रहा है b21 u of new ठीक है अब यह तीन प्रोसेस आगई absorption की spontaneous emission की और stimulated या induced emission की ठीक है अब इन तिनों में जो अपने पास Einstein coefficient आई है उन तिनों की calculation करेंगे Einstein coefficient कैसे क्या इनकी value होगी किस पर यह depend करेंगे यह हम करेंगे next lecture में ठीक है इसको अच्छे से पढ़ लेना thank you everyone